प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत।
नावलौकिक सर्व भौतिक नाकारिले तू प्रभुजी. खरे धन हे तूच मानून जगू दे मला प्रभुजी.
खरे धन हे तूच मानून जगू दे मला प्रभुजी.
आज का संदेश प्रभु के दास Joe C Abraham Assam से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
परमेश्वर का नाम की महिमा हो। आप सभी को और एक बार शुभ संदेश में हार्दिक स्वागत करता है। आइए आज का मनन के लिए हम लोग पढ़ेंगे पतरस का दूसरा पत्री दो अध्याय उसका एक से तीन तक। जिस प्रकार उन लोगों में झूठे भविष्यवक्ता थे, उसी प्रकार तुम में भी झूठे उपदेशक होंगे, जो नाश करने वाले पाखंड का उद्घाटन छिप छिप कर करेंगे और उस स्वामी का जिसने उन्हें मोल लिया है इनकार करेंगे और अपने आप को शीघ्र विनाश में डाल देंगे। बहुत से उनके समान लुचपन करेंगे, जिनके कारण सत्य के मार्ग की निंदा की जाएगी। वे लोभ के लिए बातें गढ़कर तुम्हें अपने लाभ के कारण बनाएँगे और जो दंड की आज्ञा उन पर पहले से हो चुकी है उसके आने में कुछ भी देर नहीं और उनका विनाश ऊँघता नहीं। पिछले सप्ताह हम इन पदों से मनन कर रहे थे। दूसरे अध्याय में झूठे शिक्षक के बारे में और झूठे शिक्षा के बारे में हम लोग देख सकता है। एक से तीन पद तक हम लोग झूठे शिक्षकों का लक्षण हम लोग देख सकता है। उधर हम उधर हम लोग देखे थे कि ये लोग झूठी शिक्षा कलीसिया में छिप छिप कर वो लोग लाएँगे और उनका उपदेश नाश करने वाले हैं और उनका शिक्षा के द्वारा उस स्वामी का जिसने उन्हें मोल लिया है इनकार करेंगे, परमेश्वर का ही इनकार करने वाला बनेंगे। और ये लोग के बारे में हम लोग देख सकता है अपने आप को शीघ्र विनाश में डाल देंगे, उनका भी विनाश होगा और जो लोग उसकी झूठे शिक्षा में पड़े हैं उनका भी नाश होगा। इसलिए हम लोग झूठे शिक्षा के प्रति हम लोग होशियार रहना बहुत जरूरी है। दूसरा पद में हमें इसे पढ़ता है, बहुत से उनके समान लुचपन करेंगे जिनके कारण सत्य का मार्ग की निंदा की जाएगी। गलत शिक्षा के साथ क्या होगा? संसारिकता कलीसिया में घुसेगा। बहुत से उनके समान लुचपन करेंगे। संसारिकता या कामुकता कलीसिया में आएंगे और उनके कारण सत्य के मार्ग की निंदा की जाएगी। गलत शिक्षा जहां भी फैला है उधर उस गलत शिक्षा के साथ में संसारिकता या अधार्मिकता उधर आएगा। जो लोग गलत शिक्षा में फंसे हैं वो लोग संसार के पीछे या लुचपन में पड़ेंगे और उसके द्वारा क्या होगा, सत्य के मार्ग की निंदा की जाएगी। और जहां हम सत्य को, सत्य वचन को नहीं मानते हैं, वहां वे लोग संसार के साथ कॉम्प्रोमाइज या समझौता करेंगे और धार्मिकता का एक नीचे स्तर इधर उधर प्रकट होंगे। इसी प्रकार परमेश्वर हमसे जो चाहते, जिस प्रकार का एक पवित्र जीवन, एक अलगावट जीवन को चाहते हैं, वो जीवन उधर नहीं होंगे। और इसी प्रकार उधर क्या होंगे, परमेश्वर का नाम की निंदा होगा और सत्य के मार्ग की निंदा की जाएगा और विश्वासी लोग संसार के साथ समझौता करेंगे। उसके कारण परमेश्वर का नाम की अपमान होगा और साथ ही साथ कलीसिया का भी अपमान होगा। इसलिए हम लोग वचन की सही शिक्षा हम लोग समझना है और उसका पीछा हम लोग करना है। कभी भी वचन की शिक्षाओं के साथ कोई प्रकार का समझौता या कॉम्प्रोमाइज हम लोग नहीं करना है। परमेश्वर का खरा वचन में हम लोग, खरा शिक्षा में हम लोग आगे बढ़ना है। उधर तीसरा पद, दो अध्याय तीसरा पद में हम पढ़ते हैं, वे लोभ के लिए बातें गढ़कर तुम्हें अपने लाभ का कारण बनाएंगे और जो दंड की आज्ञा उन पर पहले से हो चुकी है उसके आने में कुछ भी देर नहीं और उनका विनाश ऊँगता नहीं। और ये गलत शिक्षक लोग का एक जो प्रत-, विशेषता है, वे लोभ के लिए क्या करेंगे, बातें गढ़कर अपने लाभ का कारण बनाएंगे। वे लोग लो-, लोभ के लिए परमेश्वर को प्रसन्न नहीं करने के लिए नहीं चाहता है और अपने आप को तृप्त करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए, अपना लाभ के लिए वे लोग क्या करता है, वचन को घुमा फिरा के सिखाता है। फिलिप्पियों का पत्री तीन अध्याय उसका अठारह और उन्नीस पद में मैं इसे पढ़ता है, क्योंकि बहुत से ऐसी चाल चलते हैं जिनकी चर्चा मैंने तुमसे बार बार की है और अब भी रो रो कर कहता हूँ कि वे अपनी चाल चलन से मसीह के क्रूस के वैरी है, उनका अंत विनाश है, उनका ईश्वर पेट है। वे अपनी लज्जा की बातों पर घमंड करते हैं और पृथ्वी की वस्तुओं पर मन लगाए रहते हैं। इधर हम लोग देख सकता है उनका ईश्वर पेट है, मतलब अपना पेट के लिए काम करता है।
उसके लिए सिखाता है और उनका अंत विनाश है और पृथ्वी की वस्तुओं पर मन लगाए रहते हैं। जहाँ भी झूठे शिक्षकों के हम लोग देखने से वे लोग अपना लाभ के लिए, लोभ के लिए सिखाता है और काम करता है और जैसे भी हो उसका पेट भरना है। और इसके लिए वो लोग क्या करता है, लोभ के लिए बातें गढ़ कर तुम्हें अपने लाभ का कारण बनाएँगे। बातों को, शिक्षाओं को घुमा फिरा कर अपना लाभ के लिए वे लोग सिखाएँगे। इधर इंग्लिश में हम लोग देख सकते हैं फॉल्स वर्ड्स या फेंट वर्ड्स बोलकर हम लोग देख सकते हैं। और यूनानी भाषा में उसका जो शब्द इस्तेमाल किया है वो है प्लास्टोस बोलकर शब्द, प्लास्टोस। और उस शब्द से प्लास्टिक आए हैं और प्लास्टिक हम लोग को मालूम है और वो जैसा भी हमारा मर्जी से घुमा फिरा कर सकता है और कोई भी रूप में वो बना सकता है। इसी प्रकार का प्लास्टिक के जैसा जो पदों का इस्तेमाल कर कर घुमा फिरा कर विश्वासियों को सिखाता है और उनका एक ही लक्ष्य, परमेश्वर की महिमा उनका लक्ष्य नहीं है, और एक ही लक्ष्य है कि जैसा भी हो उसका लाभ होना है और अपना पेट भरना है। अपना लाभ के कारण इस तरह झूठे शिक्षा, झूठे वचन को सिखाने वाला है। आज दुनिया में इस प्रकार का बहुत सारा लोगों को हम लोग देख सकता है और उनका क्या होगा हम इधर देख सकता है। जो दंड की आज्ञा उन पर पहले से हो चुकी है उसके आने में कुछ भी देर नहीं और उनका विनाश ऊँगता नहीं। इधर हम इधर हम लोग देख सकता है उनका जो दंड है उसका दंड वो अभी आने के लिए कुछ भी देर नहीं है और उनका अंत विनाश है। हमारे परमेश्वर दयालु है और अनुग्रहकारी है और वो इंतजार करने वाला है, लेकिन ऐसे झूठे शिक्षकों के विषय में हम लोग देख सकता है उसका जो दंड है वो आने के लिए कोई देर नहीं होता है और उसका विनाश जल्दी होने वाला है। पत्र से लिखने का समय में इसी प्रकार का झूठे शिक्षक लोग होते थे और झूठी शिक्षा कलीसियाओं में फै-, फैले थे और आज हमारे दिनों में उससे कई गुना ज़्यादा झूठे शिक्षा जो कलीसियाओं में विश्वासियों के बीच, बीच में मसीहत में फैला हुआ है। और इसलिए मसीही लोग, विश्वासी लोग होशियार रहना है। परमेश्वर के वचन को हम लोग सीखना है, पढ़ना है और सही शिक्षा को समझना है और सही शिक्षा पर हम लोग चलना है। और उस सही शिक्षा को दामे रहने के लिए और पकड़ कर हम लोग आगे बढ़ना है। उसके लिए परमेश्वर हम सभी को सहायता करे। परमेश्वर आप सभी को आशीष करे। परमेश्वर का नाम की महिमा हो।